हेलो एवरीवन, मैं shreyas badiye आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज हम Ancient History Of India से lecture नंबर 27 में magadh empire को स्टडी करने वाले हैं, जिसमें हम तीन डायनेस्टीज, एक है HARANYAKA dynasty, एक है sisunaga dynasty और एक है nanda dynasty, इन्हें स्टडी करेंगे under Magadh empire. Magadh empire जो है, मगध क्या है ये जानने के लिए मेरा जो प्रीवियस lecture था महाजन पद वाला, वो देखना ना भूले। उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी है ताकि आपको मगध के बारे में जानकारी मिल जाए और आप ये जो lecture है इसे समझ पाए आसानी से। As you close your eyes tonight, may you know how blessed you are and celebrate with gratitude. If you have any doubt, you can ask me on Instagram. This is my Instagram ID. This is my Facebook page. This is My Telegram channel and this is my YouTube channel. मेरे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। सो, आज का जो lecture है magadh empire पे, उसका सबसे पहले हम बैकग्राउंड देख लेते हैं, मगध के बारे में कुछ जानकारी ले लेते हैं। जैसे कि मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, यहाँ पे आप देख रहे हैं ये 16 महाजनपद है जो कि हमने पिछले lecture में स्टडी किए थे। महाजनपद वाले lecture में ये 16 की लोकेशन दी हुई है और अगर हम देखते हैं तो 16 में आखिरी में जो इमर्ज हुआ विक्टोरियस, ये म-, मगध था। ये आपको मैं प्रीवियस lecture में बता चुका हूँ। आपको रीजंस भी बता चुका हूँ कि मगध की, मगध ही क्यों विक्टोरियस रहा, मगध की ही क्यों जीता जब चार महाजनपद आखिरी में बचे थे जिनमें युद्ध हुए थे। अब यहाँ पे थोड़ा सा बैकग्राउंड में हम ये देख लेते हैं कि चार महाजनपद जो बचे थे उसमें से एक मगध था, एक Kosala था, एक Avanti था और एक Vatsa था। जैसे कि मैं आपको मेरे महाजनपद वाले lecture में बता चुका हूँ। अब मैं आपको ये बता दूं कि ये Magadha, Kosala, Avanti और Vatsa जो था, इन चारों के अंदर ये बाकी के जो महाजनपद थे ये समा गए, इन्होंने इनको कॉन्कर कर लिया। बाद में अगर देखेंगे तो इन चारों में फिर लड़ाइयाँ होने लगी और चारों में इम-, इमर्ज हुआ विक्टोरियस करके मगध। तो यहाँ पे ये चारों जो थे ये 6th century से 4th century BC तक रहे। बाद में मगध जो था ये विक्टोरियस बन गया। इसके पीछे के रीजन क्या है जानने के लिए मेरा महाजन पद वाला वीडियो देख ले। उसके बाद मैं आपको ये भी बता दूं कि सबसे पावरफुल स्टेट जो माना जाता है ancient India का वो मगध था, ये अच्छे से याद रखिएगा। इससे पावरफुल राज्य कोई भी नहीं है मगध से। दूसरी बात यह है कि मगध आज जहाँ पे है वहाँ, अ, मगध जहाँ पे पहले हुआ करता था वहाँ पे आज मॉडर्न बिहार है। तो बिहार का जो रीजन, रीजन है ये मगध वाला रीजन है। उसके साथ साथ मैं आपको ये बता दूं कि जरासंध नाम का एक व्यक्ति था, जरासंध, जिसके नाम आपने, अ, mahabharat में सुना होगा, जरासंध का नाम mahabharat में आपने सुना होगा। सो जरासंध के बारे में आपको ये बता दूं कि जरासंध जो था ये बृहद्रथ के बाद का था। बृहद्रथ, बृहद्रथ का बेटा जरासंध, ऐसा आप पता चलता है हमको mahabharat से। और देखिए अब ये जो था जरासंध, ये जो बृहद्रथ का बेटा था, इसी ने जो magadh empire है इसका फाउंडर था। तो इसके फाउंडर जो था वो था जरासंध। जरासंध ने ही इसे फाउंड किया था मगध को। मगध को बनाने वाला यहाँ पे ही जरासंध होता है। और दोनों का नाम हम जो सुनते हैं, बृहद्रथ हो या जरासंध हो, ये mahabharat में इनका नाम दिया हुआ है। mahabharat एक एपिक है, एक, अ, अगर हम देखते हैं तो महाकाव्य है, रामायण हो या mahabharat हो। सो ये चीज़ें हमें पता चलती है। तो इस तरह से एक बैकग्राउंड आपको समझता है मगध का। सो मगध का जो फाउंडर था ये बनता है जरासंध। अब हम magadh empire को स्टडी करते हैं। magadh empire जब हम स्टडी करते हैं, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू हो या आपका कोई भी चीज़ हो, आपकी जानकारी के लिए हो, तो मगध में चार डायनेस्टी, तीन डायनेस्टी नॉर्मली पढ़ी जाती है। एक है HARANYAKA dynasty, एक है SISUnaga dynasty और एक है nanda dynasty. So Magadh empire में हम शुरुआत करते हैं पहली डायनेस्टी जो कि है HARANYAKA dynasty. अब HARANYAKA dynasty का एक मैप हम देख लेते हैं। तो उस टाइम पे जो डायनेस्टी थी ये जितने रीजन पे रूल करती थी वो रीजन को एक बार हम मैप में देख लेते हैं। तो ये मैप है, आपको यहाँ पे दिख रहा है, ये जो पोर्शन है जो ब्राउनिश कलर में आपको दिख रहा है, ये जो पूरा पोर्शन है इंडिया का, इतने इस पे ये HARANYAKA dynasty उस टाइम पे रूल करती थी। इवन मैं आपको ये भी बता दूं कि हरण्यक के बाद जो SISUnaga dynasty आई थी वो भी सेम रीजन पे ही रूल करती थी। यहाँ पे लिखा है देखिए, HARANYAKA dynasty और SISUnaga dynasty दोनों का मिलकर ये पार्ट बनता है। सो यहाँ पे हम सबसे पहले देखते हैं तो बिंबिसार, हमको सबसे पहले जिन्हें स्टडी करना होता है वो है बिंबिसार। बिंबिसार के बारे में मैं आपको जैनिज्म में बता चुका हूँ, मैंने आपको एक बार सवाल भी पूछा था कि बिंबिसार और जो महावीर था थे उनका क्या रिलेशन था, तो ब्लड रिलेशन का क्वेश्चन था। सो बिंबिसार एक पहला फाउंडर बनता है, कहाँ का, तो HARANYAKA dynasty के फाउंडर बनते बिंबिसार। अब मैं आपको ये बता दूं कि ये जो ईयर दिए 544 बीसी से 492 बीसी, हो सकता है कि ये ईयर कहीं कहीं पे अलग दिए हो। ये मोस्ट एक्सेप्टेड ईयर्स है जो मैंने यहाँ पे निकाले। देखिए ancient history में ये जो टाइम है एक, इस टाइम तक हमें बहुत ज़्यादा ईयर्स पता नहीं थे, इस पे काफ़ी सारा कन्फ्यूजन है सभी हिस्टोरियंस को, तो सभी जगह अलग अलग ईयर्स लिखे जाते हैं। सो ईयर्स पे यहाँ क्वेश्चन नहीं पूछे जाएंगे, इसलिए आपको डरने की ज़रूरत नहीं है। बस इतना याद रखिएगा जो बिंबिसार थे उनका मोस्ट एक्सेप्टेड जहां पे उन्होंने रूल किया था वो था 544 बीसी से 492 बीसी तक। अब यहाँ पे HARANYAKA dynasty जो आती है उसके फाउंडर बनते हैं Bimbisara. Bimbisara was a founder of HARANYAKA dynasty और उसके साथ साथ इस contemporary and follower of Buddha. Okay, so ये याद रखिएगा, जो बुद्धा थे उनके ही वक्त के है बिंबिसार। तो बिंबिसार और बुद्ध का जो वक्त था एक ही टाइम का आ, माना जाता है। एंड ये जो बिंबिसार थे ये एडमायरर थे महावीर के, महावीर के एक तरह से सपोर्टर तो थे ही, क्योंकि अगर हम देखते हैं तो देखिए महावीर जो थे इनके और बिंबिसार के बीच में ब्लड रिलेशन था, ये मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ। तो वो उनके एडमायरर तो थे ही, वो जो भी कर रहे थे उनकी काफ़ी तारीफ करते थे बिंबिसार, उनको काफ़ी मानते थे। जब बिंबिसार थे तो ये जो कैपिटल है जो, जो HARANYAKA dynasty का या फिर हम कह सकते हैं कि magadh empire का जो कैपिटल हुआ करता था वो गिरिव्राज में हुआ करता था। धीरे धीरे नया कैपिटल बनाया गया था राजगीर, तो गिरिव्राज हो गया या राजगीर हो गया, ये जो नाम दिए हुए हैं यहाँ पे कैपिटल हुआ करता था बिंबिसार के टाइम पे, जहाँ पे ये सिटी जो है राजगृह की, वो सिटी खुद बिंबिसार ने ही बनाई थी। सो गिरिव्राज जो है ये राजगीर नाम से भी जाना जाता है, तो ये याद रखिएगा आप।
जो बिंबिसार ने बनाया था। उसके बाद इनको सेनिया कहा जाता था, बिंबिसार को। सेनिया क्यों कहते थे? क्योंकि ये पहले ऐसे राजा थे जिनके पास खुद की स्टैंडिंग आर्मी हुआ करती थी, यानी इनके पास जो आर्मी थी वो ऐसी नहीं थी कि जब युद्ध होगा तभी आपको किसी को भेजना पड़ेगा, बट ये पहले ऐसे राजा राजा बनते जो हमेशा एक स्टैंडिंग आर्मी अपने पास रखते ही थे और ये उस आर्मी के थ्रू अटैक करते थे। ओके, सो ये इन, इसीलिए इनको सेनिया कहा जाता था, है ना, जिसके पास सेना है वो सेनिया। उसके बाद मैं आपको ये बता दूं कि he started the practice of using matrimonial alliance, है ना, तो शादियां करते जाओ। अब देखिए शादियों का महत्व क्या होता है, आप शादियां करते जाओगे अलग अलग। फॉर एग्जाम्पल ये चार रीजन है और ये आपका एरिया है। अगर आपने यहाँ के चार रानियों से शादी कर ली, चार रा, राजकुमारियों से, सो यहाँ क्या होगा कि ये चारों से आपके रिलेशन अच्छे हो जाएंगे और आपका इनसे रिलेशन अच्छा हो गया तो कभी आप पे कोई अटैक करता तो चारों आपको सपोर्ट करेंगे, एक तरह से रिलेटिव ही हो जाएंगे वो सब आपके। सो ये बहुत अच्छा एक अलायंस बनता था उस टाइम पे, मैट्रिमोनियल अलायंस। तो इनको इसको मैट्रिमोनियल अलायंस कहा जाता है, जो शादियों के थ्रू आप किसी को अपना मित्र बनाते हो अलग अलग किंगडम्स को, सो उसको मैट्रिमोनियल अलायंस कहा जाएगा। He had three wives, उनकी थ्री वाइफ्स थी, एक थी कौशाल देवी, एक थी चेलना और तीसरी थी खेमा। अब यहाँ पे आपको ये बता दूं कि कौशाल देवी जो थी वो Kosala का एक किंग था, Kosala जो है किंग था उसकी लड़की थी, और एक प्रसन्नजीत करके था वो उसकी बहन थी। सो प्रसन्नजीत जो थे वो भी Kosala के जो किंग थे उन्हीं के बेटे थे, यानी एक तरह से देखेंगे कौशाल देवी और प्रसन्नजीत ये दोनों बहन भाई थे और ये इनकी डॉटर थी। ओके, सो ये कौशाल देवी थी। अब यहाँ पे मैं आपको ये बता दूं कि Kosala, यहाँ पे अगर हम मैप में देखते हैं महाजनपद के, तो यहाँ पे आपको Kosala दिखता है, ये Kosala, ये मगध हो गया, Kosala हो गया। उसके बाद यहाँ का जो प्रसन्नजीत था उन्होंने काशी अपने कब्जे में ले लिया था उस टाइम पे। और मैं आपको ये भी बता दूं कि जो बिंबिसार थे उन्होंने इनके बहन से शादी की थी प्रसन्नजीत के, और प्रसन्नजीत के पास उस टाइम पे काशी था, तो काशी को उन्होंने कॉन्कर करके रखा हुआ था। सो प्रसन्नजीत ने ये जो काशी था ये डाउरी में, दहेज में दे दिया किसको, तो बिंबिसार को, क्योंकि आपने मेरे बहन से शादी की तो दहेज में आपको हम देते हैं काशी। तो इस तरह से जो आ, थे अपना जो बिंबिसार थे उनको काशी भी मिल गया, तो काशी भी इस टाइम पे मगध में समा गया, है ना। Kosala से उनके अच्छे रिलेशन बन गए, उन्होंने मैट्रिमोनियल अलायंस काफी काम कर रहा था। उसके बाद आपको ये बता दूं कि उन्होंने उसी तरह से चेलना से भी शादी की थी, और चेलना जो थी ये लिच्छवी चीफ थे एक वैशाली के। वैशाली नाम का एक शहर हुआ करता था उस टाइम पे, वो जो जगह थी वैशाली एक लिच्छवी के पास थी वो, सो लिच्छवी लोगों के पास। तो ये जो थे उनके डॉटर से इन्होंने शादी कर ली, और जो वैशाली था उनसे भी इनके रिलेशन अच्छे हो गए थे चेलना के साथ शादी करने के कारण। और एक शादी की थी जिसका नाम था खेमा। खेमा जो था ये मोदरा करके एक जगह है, मोदरा जो कि पंजाब में आती है, पंजाब में मोदरा आती थी, वहां के किंग के ये बेटी थी। सो यहाँ पे देखेंगे तो मोदरा जो कि पंजाब के पास है, वैशाली जो बिहार के आसपास आता है, और एक काशी। सो काशी के साथ साथ Kosala. तो इतने सारे एरियाज पे उन्होंने अपने एक तरह से हम देखते हैं तो अच्छा अलायंस बना लिया था, एक तरह से अच्छे रिलेशन बना लिए थे, यानी कभी भी वॉर हुआ तो इतने जगह के लोग उनको बचाने आएंगे बिंबिसार के, क्योंकि आखिरकार बिंबिसार उन सबके दामाद लगते हैं, सो दामाद को बचाना तो उनका कर्तव्य हो जाता है, तो ये बचाने आएंगे, इसलिए बिंबिसार को डर नहीं था। अब इनके पास इतने जब पावर बढ़ चुके थे तो इन्होंने धीरे धीरे एक और महाजनपद जो है इनके आसपास का अंग, अंग पे उन्होंने अटैक कर लिया। अब अगर हम देखते हैं तो काशी तो उनको डाउरी में मिल गया, अंग पे उन्होंने अटैक कर लिया, और ये मगध जो था ये इस तरह से बढ़ने लगा था उस टाइम पे, कहीं बढ़ाया। बिंबिसार के बाद जो अगले रूलर आते हैं वो होते हैं अजातशत्रु। अजातशत्रु के बारे में अगर हम पढ़ते हैं तो अजातशत्रु का जो टाइम होता है, उनका टाइम 492 बीसी से 460 बीसी ये मोस्ट एक्सेप्टेड डेट मानी जाती है अजातशत्रु की। अजातशत्रु के बारे में हम थोड़ा सा एक जानकारी ले लेते हैं। अजातशत्रु जो थे ये बिंबिसार के बेटे थे और चेलना के, है ना। बिंबिसार ने जो शादी की थी चेलना से, उनको ये जो बेटे हुए थे उनका नाम था अजातशत्रु। अजातशत्रु ने क्या किया था, अपने खुद के पिता को ही मार दिया था। इन्होंने ही बिंबिसार को मारा था और वो रूलर बन गए थे। बिंबिसार को मार देते अजातशत्रु क्योंकि उनको वहां का रूलर बनना था मगध का। अब यहाँ पे ये मगध के रूलर बन जाते हैं। अब आपको ये पता चल रहा है कि जो इंसान अपने पिता पे अटैक कर सकता है उस टाइम पे, उसकी पॉलिसी हमेशा एग्रेसिव पॉलिसी होगी। जिस तरह से हम देखते हैं कि अजातशत्रु के जो पिता थे जिनका नाम था बिंबिसार, बिंबिसार की जो पॉलिसी थी वो थोड़ी सी एक मैट्रिमोनियल इस पे चलती थी, तो अजातशत्रु की जो पॉलिसी थी वो एग्रेसिव पॉलिसी थी। अब यहाँ पे क्या होता है कि ये एग्रेसिव पॉलिसी जो थी इसके बाद उन्होंने क्या किया कि जो काशी था, काशी के ऊपर उनका कंट्रोल आ गया, है ना। सो काशी तो उनको दहेज में मिली थी बिंबिसार को, पर पूरी तरह से कंट्रोल नहीं था। एक तरह से अगर देखेंगे तो इनके जो आ, कह सकते हैं कि जो प्रसन्नजीत थे, जो इनके ब्रदर इन लॉ होंगे, तो ये क्या हो गया कि आ, को, आ, कौशल देवी से शादी करने बाद प्रसन्नजीत ने इन्होंने इनको डाउरी में काशी दिया था, बट काशी पूरी तरह से इनके पास नहीं था, ठीक है। उस पर प्रसन्नजीत और बिंबिसार दोनों का एक तरह से अधिकार मान सकते हैं, बट अजातशत्रु ने क्या किया, काशी के ऊपर सिर्फ खुद का ही कंट्रोल बना लिया। सो, देखिए पूरा कंट्रोल काशी पे कैसे बनाया, तो इनके जो मैटरनल अंकल थे यानी इनके जो मामा थे प्रसन्नजीत अजातशत्रु के, उन पे इन्होंने अटैक कर लिया। अब जिन्होंने अपने पिता पे ही अटैक किया था अजातशत्रु, वो तो आराम से प्रसन्नजीत जो उनके मामा थे उन पे अटैक कर सकते थे, तो इन्होंने प्रसन्नजीत पे अटैक कर लिया। और काशी जो प्रसन्नजीत भी अपनी थोड़ा सा कंट्रोल दिखाते थे काशी पे, उसको पूरी तरह से जीत लिया अजातशत्रु ने। उसके साथ साथ बुद्धिज्म को तो इन्होंने फॉलो किया ही है, बुद्धिज्म को इन्होंने काफी सपोर्ट किया अजातशत्रु ने, ये बात एक अलग है। बुद्धिज्म को लेके काफी लगाव भी था अजातशत्रु को। तो यहाँ पे अगर हम देखते हैं तो फर्स्ट बुद्धिस्ट काउंसिल जो हुआ था, मैंने बुद्धिस्ट काउंसिल वाला lecture लिया हुआ है, वो राजगृह में हुआ था, ये भी आपको पता है। तो राजगीर या फिर राजगृह क्या है, कहाँ है, मगध में है, ये भी बता चुका हूँ, किसने बनाया है ये भी बता चुका हूँ, यहाँ पे ही मैं आपको बता चुका हूँ, ये बनाया था बिंबिसार ने। और यहीं पे जो फर्स्ट बुद्धिस्ट काउंसिल था वो लिया गया था just after death of Buddha. तो बुद्धा की जैसी डेथ हो जाती है 483 बीसी में, तो फर्स्ट काउंसिल लिया गया था बुद्धिज्म का। अब यहाँ पे मैं आपको ये भी बता दूं कि जो इन्होंने काफ़ी वॉर भी जीते थे, है ना, ही वन वॉर, बहुत सारे एग्रेसिव पॉलिसी चलाते थे, काफ़ी सारे युद्ध जीतते थे। जैसे कि इन्होंने वाजी जो है, Kosala जो है, वैशाली जो है, इन सब पे अटैक कर लिया था और इन सब पे अटैक करके इनको डायरेक्ट अपने कब्जे में ले लिया था। जैसे कि आप जानते हैं कि वैशाली तो मैट्रिमोनियल अलायंस से इन्होंने बिंबिसार ने अपना एक अलायंस बनाया था, फ्रेंडली रिलेशन बनाया था, बट इन्होंने उन पे भी अटैक कर लिया अजातशत्रु ने और वो भी जीत लिया। अजातशत्रु ने वैशाली जीत लिया, Kosala, इवन Kosala तो उन्हीं के जो उनकी जो माता थी जिनका नाम था चेलना, उन्हीं के पिता का अगर हम देखते हैं तो एक तरह से वो किंगडम था, उसको भी जीत लेते अजातशत्रु, या इनके मामा का किंगडम था वो जीत लेते अजातशत्रु। ये सब इन्होंने काम कर लिया। अगर हम देखते हैं तो इन्होंने एक फोर्ट बनाया था राजगृह पे, राजगीर जो सिटी बनाई थी बिंबिसार ने, उस पर एक किला बनाया था, एक फोर्ट बनाया था ताकि प्रोटेक्शन अच्छी मिल पाए उनके कैपिटल को। और ये फोर्ट तो फोर्ट बनाया, ऊपर से एक पाटली करके एक जगह है गंगा रिवर के बैंक पे, गंगा रिवर के किनारे, वहां पे उन्होंने जलदुर्ग एक बनाया था, है ना, जलदुर्ग हम वाटर फोर्ट कह सकते हैं उसको, पानी का किला कह सकते हैं। तो पानी के ऊपर उन्होंने एक फोर्ट भी बनाया था पाटली में, at on bank of river Ganga, और राजगृह करके भी एक उन्होंने फोर्ट बनाया था। इस तरह से अजातशत्रु ने भी काफ़ी सारा रीजन जो था वो मगध को हासिल करा के दिया था। मगध के पास उसके बाद वाजी, Kosala, वैशाली, और हम देखते हैं तो और क्या क्या आ चुका था। तो यहाँ पे पहले तो अलायंस तो काफ़ी लोगों के साथ हो चुके थे, तो इस तरह से और स्ट्रांग बना दिया अजातशत्रु ने एग्रेसिव पॉलिसी का इस्तेमाल करके। अजातशत्रु के बाद जो हम आखिरी जिनको पढ़ते हैं हिस्ट्री में इंपॉर्टेंस दे के, जो हमारी डायनेस्टी HARANYAKA dynasty, उससे वो है उदयन। उदयन जो रहे ये 460 बीसी से 450, 440 BC most accepted date है, अलग अलग जगह अलग अलग दी हुई हो सकती है, बट ये एक मोस्ट एक्सेप्टेड डेट है। अब ये कौन थे उदयन? तो उदयन जो थे ये अजातशत्रु के बेटे थे। इन्होंने क्या किया तो इनका जो पहले कैपिटल हुआ करता था ये हुआ करता था राजगीर में, या फिर राजगृह में, या फिर जिसको कहा जाता है गिरिव्रज में। उसको इन्होंने सबसे पहले शिफ्ट किया पाटलिपुत्र में। पटना में जो पाटली करके जो जगह है, पाटलिपुत्र करके जो जगह है, वहाँ शिफ्ट किया था उदयन ने। उदयन के बारे में ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं है, कुछ इंपॉर्टेंस इंपॉर्टेंट चीज़ें नहीं है, इंपॉर्टेंस नहीं है बहुत ज़्यादा उदयन को। सो एग्जाम में इनके ऊपर क्वेश्चन आने के बहुत कम चांस है। जितनी चीज़ें मैं बताऊंगा उतनी ही आपके लिए इंपॉर्टेंट होगी। उदयन ने सिर्फ ये काम इनका इंपॉर्टेंट आपको याद रखना है कि इन्होंने जो कैपिटल था वो पाटलिपुत्र में शिफ्ट किया। अब मगध का जो कैपिटल था वो शिफ्ट हो चुका था और उसको शिफ्ट करने वाले व्यक्ति का नाम था उदयन। उदयन जो थे इनके बाद और तीन किंग्स भी आए उदयन के बाद, एक अनिरुद्ध थे, एक मांडा था और एक नागदशक थे। सो अनिरुद्ध, मांडा और नागदशक जो थे ये इनके बाद आते हैं उदयन के बाद, इन्हीं के वंश वंश के लोग थे। सो, यहाँ पे ये तीन आए, बट उदयन को ही यहाँ स्टडी किया जाता है क्योंकि इन तीनों के वक्त बहुत वीक हो चुका था ये जो HARANYAKA dynasty थी ये। तो मगध के रीजन में जो डायनेस्टी रूल कर रही थी अब तक HARANYAKA dynasty, वो HARANYAKA dynasty यहाँ पे वीक होते जा रही थी। ये आखिरी रूलर जो नागदशक थे उन तक हमको समझ गया था।
अब क्या हुआ, बहुत वीक रूलर आ चुका था एक नागदशक नाम का। उसके बाद ये डायनेस्टी खत्म होने लगी, HARANYAKA dynasty. HARANYAKA dynasty जब खत्म हुई तो नई जो डायनेस्टी आने वाली थी वही रीजन में, वो थी SISUNAGA dynasty. SISUNAGA dynasty कैसी है मैं आपको ये बता देता हूँ। तो सबसे पहले अब हम नए डायनेस्टी को शुरू कर रहे हैं। ये याद रखिएगा कि आखिरी जो बनते हैं नागदशक नाम के व्यक्ति बनते हैं, जो कि HARANYAKA dynasty के आखिरी रूलर बने। उसके बाद जो आई SISUNAGA dynasty, उनका जो रीजन है वो भी वही रीजन है जो, क्योंकि इसी रीजन पे इन्होंने डायरेक्टली जो HARANYAKA dynasty था उसको यहाँ से निकल निकाल दिया, उनको यहाँ से हटा दिया और अपने अंडर ले लिया था। नए डायनेस्टी बनी थी SISUNAGA dynasty. अब हम देखते हैं शिशुनाग डायनेस्टी का नाम शिशुनाग है क्योंकि जो पहला रूलर था यहाँ का ये डायनेस्टी का, उनका नाम शिशुनाग था। 413 बीसी से 395 बीसी में ही आए थे ऐसा माना जाता है, क्योंकि ये जो नागदशक है इनका शायद यहाँ पे रूल जो है, जो हमें पता चलता है हिस्टोरियल सोर्स, जो हिस्ट्री के सोर्सेस है उससे, वो 413 बीसी तक है। अब देखिए श्रीलंकन क्रोनिकल्स जो है, जो श्रीलंका में जितनी भी चीजें लिखी गई है उसमें डायरेक्टली ये लिखा गया है कि मगध के जो लोग थे वो एक बहुत वीक रूलर जो था नागदशक, उसको पसंद नहीं करते थे और उसके खिलाफ उन्होंने एक बहुत बड़ा एक विद्रोह कर दिया था, एक रिवोल्ट कर दिया था नागदशक के खिलाफ। और नागदशक का जो अमात्य था, उनका जो मंत्री था, उनका नाम था शिशुनाग। शिशुनाग बहुत अच्छा एक मंत्री दिखता था, उनको पता था कि शिशुनाग काफी पावरफुल है नागदशक के अगर नागदशक से कंपेयर किया जाए तो शिशुनाग जैसा व्यक्ति राजा होना चाहिए, नागदशक जैसा व्यक्ति नहीं। सो इसीलिए लोगों ने इनको, इनके खिलाफ विद्रोह किया और नागदशक को उस जगह से हटा दिया और उनका जो मिनिस्टर था शिशुनाग, उनको यहाँ पे किंग बना दिया गया। उसके बाद मैं आपको ये बता दूं कि ये जो थे शिशुनाग, ये कौन थे? तो ये मिनिस्टर थे, उसके साथ साथ ये काशी के वाइसरॉय थे। जब देखेंगे आप HARANYAKA dynasty के पास काशी था, तो काशी का कामकाज संभालने का काम शिशुनाग को दिया हुआ था अंडर HARANYAKA dynasty. वो बाद में किंग बने मगध के। उसके बाद मैं आपको ये बता दूं कि जो कैपिटल थी वो उन्होंने कैपिटल जो थी वो गिरिव्रज में रखी हुई थी। उन्होंने अवंती जो है उसको भी एनेक्स कर लिया, उन्होंने अवंती पे अटैक किया और अवंती को भी जीत लिया। अगर हम एक तरह से देखते हैं तो यहाँ पे आपको दिखता है अवंती, ये अवंती तो यहाँ तक पहुंचा देते हैं ये पूरा मगध, तो अवंती को अपने अंडर कर लेते हैं, वो होते हैं शिशुनाग। शिशुनाग ने जब ये किया तो मगध और अवंती के बीच की जो राइवलरी थी वो Finally खत्म हुई। इन दोनों के बीच में काफी साल से दुश्मनी चल रही थी और दुश्मनी का कोई रिजल्ट ही नहीं था, क्योंकि ये दोनों एक दूसरे पे पूरी तरह से एक कमांड नहीं बना पा रहे थे। बट मगध ने शिशुनाग के अंडर अटैक कर लिया अवंती पे और अवंती को भी जीत लिया। तो ये एक बहुत पॉजिटिव बात हुई मगध के लिए कि मगध का एक टेंशन यहाँ पे दूर हो गया। उसके बाद उन्होंने जो कैपिटल था उसको शिफ्ट कर दिया वैशाली में। वैशाली में शिफ्ट कर देते हैं उस कैपिटल को, जो शिशुनाग थे वो गिरिव्रज से फिर वैशाली में लाते हैं। सो देखिए कैपिटल क्यों शिफ्ट किया जाता है, कैपिटल शिफ्ट करने से आपको दूसरे जो लोकेशन है, दूसरे जो एरियाज है उसके पास पास आप पहुंच जाते हैं। पास जाने के बाद आप अटैक इजीली कर सकते हैं, इसीलिए कैपिटल शिफ्ट करना है बहुत ही एक इंपॉर्टेंट चीज़ होती है।
उसके बाद जो हम अगले अगले रूलर पर पढ़ने वाले शिशुनाग के बाद, वो आते हैं काल अशोक। काल अशोक जो थे ये 395 बीसी से 367 बीसी तक ये रहे। ये शिशुनाग के बेटे थे। काल अशोक ने कुछ ज़्यादा बड़े काम नहीं किए, बट काल अशोक ने क्या किया तो जो कैपिटल था उसको पाटलिपुत्र में सबसे पहले शिफ्ट किया। यहाँ पे अगर हम देखते थे इन्होंने कैपिटल लाया था वैशाली में, वैशाली से वापस से पाटलिपुत्र में वाप, वापस से नहीं, वैशाली से पाटलिपुत्र में शिफ्ट करते हैं, वो होते हैं काल अशोक। और उन्होंने उनके वक्त सेकेंड बुद्धिस्ट काउंसिल हुआ था वैशाली में। हमने ऑलरेडी बुद्धिस्ट काउंसिल पढ़ते वक्त देखा था, काल अशोक के नाम भी आया था। तो सेकेंड बुद्धिस्ट काउंसिल जो पैटर्न थे उसके, वो थे काल अशोक। सो काल अशोक के बारे में ये चीज़ आपको पता चल गई। काल अशोक को जो थे उनको मार दिया गया, एक पैलेस में रिवॉल्यूशन हो गया था, एक विद्रोह कर दिया था इन्हीं के दरबार में। तो वो जो विद्रोह किया था वो nanda dynasty वालों ने किया था। तो nanda dynasty के जो लोग थे उन वो कौन थे जिन्होंने विद्रोह किया था अभी आपको पता चलेगा। सो इससे अगर हम देखते हैं तो nanda dynasty जो थी ये इनके जगह पे आ गई। ओके, सो अब हम देखने वाले हैं किस तरह से क्या हुआ। सो, अब अगली जो डायनेस्टी बनती है उसी जगह पे जो रूल करने आने वाली थी वो थी nanda dynasty. Okay, सो काल अशोक बन गए यहाँ के आखिरी रूलर, जो कि हमने डायनेस्टी अभी स्टडी की थी शिशुनाग डायनेस्टी। शिशुनाग डायनेस्टी के आखिरी रूलर बनते हैं काल अशोक, और HARANYaka dynasty के आखिरी रूलर बनते हैं जो हमने पढ़े वो थे नागदशक। ओके, सो अब हम आ चुके हैं nanda dynasty. nanda dynasty जो है इनका मैप आपको थोड़ा सा बड़ा दिखेगा। nanda dynasty ने काफ़ी एक्सपेंशन किया था, अगर आप देखोगे तो काफ़ी बड़ा सा मैप ये बना लेते हैं अपना nanda dynasty. सो nanda dynasty के बारे में अगर हम जानते हैं तो nanda dynasty जो है ये पहली नॉन क्षत्रिय डायनेस्टी मानी जाती है। अब तक क्षत्रिय लोग रूल करते थे ये हमें पता चलता है, बट पहले जो डायनेस्टी थी जो कि नॉन क्षत्रिय थी वो थी nanda dynasty, जिन्होंने ये रूल किया था। और इसके पहले रूलर थे महापद्मानंद। महापद्मानंद जो थे इन्होंने ही जो थ्रोन था, जो भी ये था सिंहासन था काल अशोक का, उस पर अपना कब्जा जमा लिया था। तो ये अगर हम चीज़ देखते हैं तो ये कुछ रिवोल्ट कर गए थे, है ना। तो लोगों को जो भी चीज़ें हुई उसके चलते जो काल अशोक थे इनका रूल खत्म हो गया और उनके जगह महापद्मानंद जो थे वो आ जाते हैं। अब हम महापद्मानंद को स्टडी करते हैं, nanda dynasty के पहले रूलर। 4th century BC ये इनका टाइम माना जाता है। बहुत एग्जैक्ट डेट्स हमारे पास अवेलेबल नहीं है हिस्टोरी हिस्ट्री के सोर्सेस में। अब हम ये देखते हैं कि हिस्टोरियंस भी इसमें बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन रखते हैं इस डेट में महापद्मानंद के। बट मैं आपको ये बता दूं कि काफ़ी जगह अलग अलग डेट्स दी होगी, बट इसके ऊपर क्वेश्चन नहीं आएगा एग्जाम में डेट्स के ऊपर, तो याद रखिएगा महापद्मानंद जो है ये फर्स्ट रूलर बनते हैं और इनका टाइम अगर आप लिखते हो कभी एग्जाम में तो 4th century BC इतना याद रख लीजिएगा। इनको first historical emperor of India भी कहा जाता है, पहले शहंशाह भारत के या पहले एम्परर पहले पूरे देश के ये माने जाते हैं महापद्मानंद, ऐसा माना जाता है, ऐसा कहते हैं, क्योंकि बहुत बड़ा एक तरह से इन्होंने एरिया जीता हुआ था महापद्मानंद ने। उन्होंने क्या किया था, जो काल अशोक थे उनका मर्डर कर दिया था और खुद राजा बन गए थे। ये एक चीज़ है महापद्मानंद की। अब मैं आपको ये भी बता दूं कुछ कुछ पुराणों में ये भी दिया है कि एक किंग हुआ करते थे शिशुनाग डायनेस्टी के और एक शूद्र वुमेन थी, उनके बेटे थे ये महापद्मानंद। तो उन्होंने एक कॉन्क्वेस्ट करके, एक बदला करके वो लिया था, जिन्होंने शिशुनाग के कुछ रूलर को मार दिया था और शिशुनाग डायनेस्टी अपने कब्जे में कर ली थी। ऐसा कुछ पुराणों में लिखा हुआ है। सो एग्जैक्टली क्या है ये, इसके सोर्सेस ज़्यादा नहीं है, इसलिए ये हमें पता नहीं चल सकता कि ये आ, क्या था इनके मन में। उसके साथ साथ हम ये देखते हैं कि काल अशोक को इन्होंने मार दिया था और ये किंग बन जाते हैं। His origin are not clear है ना, तो ये कौन थे क्या थे ये बिल्कुल क्लियर नहीं है। कुरान में देखिए, फिर से आपको बता देता हूँ कि he was son of last Shishunaga king ऐसा भी कहा जाता है, और शूद्र वुमेन, शूद्र वुमेन और इनके ये बेटे थे। और जैन टेक्स्ट में और ग्रीक राइटर जो थे जिनका नाम था कुर्शियस, ये जैन टेक्स्ट और कुर्शियस ऐसा लिखते हैं कि he was the son of a barber and a courtesan, है ना। तो ये जो बार्बर थे उनके बेटे थे और कोर्टेजान जो है, जो कहा जाता है यानी एक वैश्या थी, उसके ये बेटे थे, ऐसा भी यहाँ लिखा जाता है। सो इनका ओरिजिन कहीं भी क्लियर नहीं है। इनको सर्व क्षत्रिय क्षत्रियांतक ये कहा जाता है। सर्व क्षत्रियांतक यानी पूरे क्षत्रियों का अंत करने वाले, डिस्ट्रॉयर ऑफ ऑल क्षत्रियाज, है ना। तो क्षत्रियांतक यानी क्षत्रियों का अंत करने वाले जो थे ये थे महापद्मानंद। और महापद्मानंद ने नॉन क्षत्रिय होके भी यहाँ पे अपना रूल जमाया था। उसके साथ इन्हें एक रथ भी कहा जाता है, एक रथ क्योंकि अकेले पूरे रूलर ये होते हैं महापद्मानंद, बहुत ही एक तरह से शूर थे। उनका जो एम्पायर था, ये ये जो एम्पायर था अगर हम देखते हैं तो जिसको हम कह सकते हैं कि Magadh empire, Magadh empire इस वक्त बहुत ज़्यादा डेवलप हुआ था, बहुत ज़्यादा एक्सपांड हुआ था। यहाँ आप देख पा रहे मगध कितना बढ़ाया था यहाँ nanda dynasty ने। अगर हम magadh empire का इस टाइम पे अगर हम देखते हैं पूरा महापद्मानंद या nanda dynasty के टाइम पे अगर एक्सपांशन, तो आपको ये पता चलता है एक्सटेंशन। तो कुरु कंट्री से लेके नॉर्थ में कुरु है तो एकदम साउथ में जाएंगे तो गोदावरी वैली है, उसके साथ साथ मगध ईस्ट में है तो नर्मदा वेस्ट में है। इस तरह से चार बाजू इतनी बड़े एक एरिया में ये लोग यहाँ पे आके बस गए थे। तो बहुत बड़ा एक एरिया हमें यहाँ पे पता चलता है जो कि था नंद एम्पायर का। उसके बाद हम देखते हैं तो इतना सारा इन्होंने इनका बहुत ज़्यादा एक योगदान रहा। उसके साथ साथ बहुत सारे किंगडम इन्होंने अपने अंडर कर लिए, जिसमें कलिंगा करके भी आता है ना। तो कलिंगा तो आपको पता है अशोक जो थे वो कलिंगा से बहुत ज़्यादा जुड़े। आगे आप कलिंगा वॉर भी देखेंगे, मौर्य डायनेस्टी जब हम पढ़ेंगे उसमें। सो यहाँ पे अगर हम देखते हैं तो nanda dynasty के जो वॉर, ये nanda dynasty जो थे इन्होंने अपने अंडर कलिंगा भी ले लिया था। सो यहाँ पे अगर हम देखते हैं तो ये पूरा मैप बहुत बड़ा एक मैप बनता है जो कि बना nanda dynasty का। अब ये जो थे महापद्मानंद, इनके बाद जो रूलर बने nanda dynasty के, उनका नाम था dhananand. Dhananand बनते 329 बीसी से 321 बीसी तक। ये एक मोस्ट एक्सेप्टेड डेट है। फिर से आपको बता दूं कि बहुत जगह अलग-अलग डेट्स दिए है, but this is most accepted reign of that Dhanananda. अब यहाँ पे आपको यही बता दूं कि he was last Nanda ruler, आखिरी नंद रूलर जो बनते हैं ये dhananand होते हैं।
He is referred to as Agrammes and Sandremes in Greek text. Greek text में इनका नाम दिया है ग्रीक, क्योंकि उस वक्त अगर हम देखते हैं तो ग्रीक जो लोग थे उन्होंने अटैक किया था इंडिया पे। हम देखते हैं कि अलेक्जेंडर भी आए थे उस टाइम पे, अलग-अलग बहुत सारे लोग यहाँ पे इंडिया में आते थे। तो यहाँ अगर हम देखते हैं तो dhananand के बारे में रेफरेंस दिए हुए एग्रेम्स एंड सैंड्रेम्स करके ग्रीक टेक्स्ट जो है इस नाम से उनको जाना गया है। अलेक्जेंडर जो है इन्होंने इन्वेड किया था नॉर्थ वेस्टर्न इंडिया को इसी टाइम पे, है ना। तो अलेक्जेंडर जो आते हैं वो इसी टाइम पे आते हैं इधर इंडिया पे अटैक करने। और आपको ये भी बता दूं कि ये जो है ये गंगेटिक प्लेन्स जो है उस तरफ नहीं आ पाई है आर्मी, क्योंकि आर्मी अलेक्जेंडर की, क्योंकि आर्मी ने ही रिफ्यूज़ किया था ये माना जाता है। हालांकि इसके पीछे बहुत अलग-अलग कहानियां हैं, तो अब हमको अलेक्जेंडर को नहीं पढ़ना है, ठीक है। आगे हम अलेक्जेंडर को जब पढ़ेंगे अगले चैप्टर अगले lecture में तो आपको थोड़ा सा मैं एक आइडिया दे दूंगा कि क्या हुआ था। बट यहाँ ये बता दो, देता हूँ थोड़ी सी ऊपर से जानकारी कि अलेक्जेंडर की जो आर्मी थी उन्होंने रिफ्यूज़ कर दिया था कि हम आगे नहीं बढ़ेंगे, इसीलिए अटैक तो नहीं हो पाए। अदरवाइज अलेक्जेंडर पूरी तरह से nanda dynasty पे या फिर मगध पे तक तो पहुंच के अटैक करने ही वाले थे, nanda dynasty पे अटैक होने वाला था, बट आर्मी नहीं बोल रही है तो जाएंगे कैसे। उसके बाद ये भी आ, समझता है हमें कि आ, ये जो dhananand के वक्त जो एम्पायर था magadh empire, वो बहुत बड़ा एक एम्पायर मिला था इनको इनके पिता से ही, बट इसको भी डेवलप करने में इनका बहुत ज़्यादा एक योगदान था dhananand का देखेंगे तो। उसके साथ इनके पास बहुत बड़ी स्टैंडिंग आर्मी हुआ करती थी, जिसमें ऐसा माना जाता है कि दो लाख के आसपास इनके पास इन्फेंट्री थे। इन्फेंट्री यानी आप देख सकते हैं जो पैदल चलने वाले सैनिक है वो। कैवलरी इनके पास दो बीस हज़ार थी, कैवलरी यानी जो घोड़े पे चलते हैं वो सैनिक। तीन हज़ार हाथी थे, हाथी तो काफ़ी सारे थे मगध में, तीन हज़ार हाथी हुआ करते थे और दो हज़ार चैरियट्स यानी दो हज़ार इनके पास रथ हुआ करते थे जिससे ये युद्ध किया करते थे। सो इतनी बड़ी आर्मी देख के आप कोई भी इंसान सोचेगा कि कितना पावरफुल किंगडम है। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत पावरफुल रूलर बन चुके थे dhananand इस टाइम के। और ये भी कहा जाता है कि it is said to be one of the eight और नाइन सन्स ऑफ महापद्मानंद, है ना। तो आठ से नौ बेटे थे और उसमें भी उसमें से एक dhananand थे जो कि इन सब में बहुत ज़्यादा एक हम देखते हैं तो बहुत पावरफुल थे। सो, इन्हीं के पास nanda dynasty आई। सो, उसके बाद मैं आपको ये बता दूं कि महापद्मानंद के ये बेटे तो थे ही। अब यहाँ मैं आपको बता दूं he became unpopular with his subject owing to oppressive way of extorting taxes. Taxes लेने की जो इनकी जो एक तरीका था या जो जो भी ये अमाउंट ऑफ टैक्सेस कलेक्ट किया करते थे, उससे जो पब्लिक थी ये काफ़ी नाराज़ थी इन पे, dhananand पे। उसके साथ साथ वो खुद शूद्र थे, तो शूद्र थे dhananand या फिर शूद्र या फिर नॉन क्षत्रिय थे। अब यहाँ पे मैं ये भी बता दूं कि एंटी क्षत्रिय पॉलिसी इन्होंने चलाई थी। जो क्षत्रिय थे उनको बहुत ज़्यादा ये विरोध करते थे और क्षत्रिय के लोगों के खिलाफ ये आ, कुछ ना कुछ करने की हमेशा सोचते थे। एंटी क्षत्रिय पॉलिसी इन्होंने चलाई, जिसके कारण जो आजू बाजू के क्षत्रिय लोग थे इनके एनिमी बन गए, इनके बहुत सारे एनिमी बन गए और लोग ये भी कहने लगे कि ये तो शूद्र है, शूद्र कैसे यहाँ पे रूल कर सकते हैं। तो ये सब चीज़ों के चलते dhananand को काफ़ी प्रॉब्लम हुए और प्रॉब्लम होने के बाद फाइनली इन सब का फ़ायदा उठाते हुए एक अच्छी नीति बना के चाणक्य जो थे उन्होंने चंद्रगुप्त मौर्य के साथ जो dhananand थे इन्हें फाइनली ओवरथ्रो कर दिया और यहाँ पे nanda dynasty पूरी तरह से ख़त्म हो जाती है और फिर आता है मौर्यन एम्पायर मगध में। सो मौर्यन एम्पायर आएगा nanda dynasty का। मौर्यन एम्पायर को तो हमें बहुत डिटेल में स्टडी करना है, तो यहाँ पे आप इतना याद रखेंगे कि मगध जो एम्पायर है इसमें nanda dynasty जो है इसके आखिरी जो रूलर बनते हैं ये बनते हैं dhananand. सो, इस तरह से nanda dynasty चली जिसमें dhananand रहे आखिरी आखिरी रूलर nanda dynasty के, तो इनका ये पीरियड है और इस तरह से ये पूरा एक इनका एक हम देखते हैं तो ये योगदान रहा काफ़ी सारा मगध रीजन को लेके। अब मैं आपको ये भी बता दूं कि जो चाणक्य थे उनको भी इन्होंने इंसल्ट किया था, ऐसा भी माना जाता है। चाणक्य को इंसल्ट किया था क्योंकि चाणक्य भी ब्राह्मण थे और ये किसी ब्राह्मण की सुनेंगे तो नहीं, ये इनका तो पक्का एक तरह से पॉलिसी ही थी। सो nanda dynasty dhananand जो थे इन्होंने चाणक्य को इंसल्ट कर दिया था जब वो उन्हें कुछ सजेशंस देने आए थे, तब तभी ये कहा जाता है कि उन्हें उनको दरबार से निकाल दिया था और इसी चीज़ के चलते जो चाणक्य थे उन्हों उनको काफ़ी गुस्सा आया था और उन्होंने ये ठान लिया था कि dhananand को मैं जब तक यहाँ से निकाल नहीं देता और किसी और किंग को नहीं बिठाता तब तक मैं अपनी अपने जो बाल है उसे नहीं बांधूंगा। और उन्होंने ये करके भी दिखाया चाणक्य ने। सो, उन्होंने उन्हीं के मदद से जो चंद्रगुप्त मौर्य थे वो रूलर बन गए मगध के। सो, इस तरह से यहाँ nanda dynasty पूरी तरह ख़त्म हो गई। सो, आज हमने तीन डायनेस्टी पढ़ी जो कि मगध के एम्पायर की थी। अब हम आगे के लेक्चर्स में अब और भी डायनेस्टीज पढ़ने वाले हैं। अभी डायनेस्टी का ही अभी लेक्चर शुरू हो जाएंगे। तो HARANYAKA dynasty हमने पढ़ी, sisunaga dynasty हमने पढ़ी और nanda dynasty पढ़ी। ये तीनों डायनेस्टी आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है exam point of view. So इसे अच्छे से स्टडी कीजिएगा और इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन मिस मत कीजिएगा। सो इसी तरह हम अगले लेक्चर में मिलते रहेंगे। और मैं आपको ये भी बता दूं कि अगर आपको मेरे वीडियो लेक्चर्स पसंद आते हैं तो इन्होंने इन्हें लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें मेरे यूट्यूब चैनल को, ताकि रेगुलरली मैं इसी तरह लेक्चर्स डालते रहूँ और आपके साथ ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेज शेयर करता रहूँ। आप और अपडेट्स चाहते हो तो फॉलो और लाइक कर सकते हैं मेरे पेजेस को फेसबुक पे shreyas badiye और shreyas badiye इंटरप्रिटेशन। आप मुझसे पर्सनली कनेक्टेड रहना चाहते हो तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं और आप मुझे आ, मेरे बारे में जानना चाहते हो तो आप मुझे shreyas badiye the peace lover के ये मेरा इंस्टाग्राम आईडी है, इस पर भी फॉलो कर सकते हैं। shreyasbadiye@gmail.com पे आप मुझे मेल भी कर सकते हैं। सो इसी तरह हम मिलते रहेंगे, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें और आपका दिन शुभ हो।